Hey guys what's up welcome back to the second part of forces and laws of motion of class ninth ठीक है, इसका ये सेकंड पार्ट है। फ़र्स्ट पार्ट अगर नहीं देखा है आपने, जाकर देखो। आज के लेक्चर में हम अपना कंप्लीट करने के न्यूटन के तीनों लॉज। पहले लेक्चर में मैंने न्यूटन का फ़र्स्ट लॉ वैसे बता दिया था, बट इस लेक्चर में फिर से रिपीट करूँगा। ठीक है, इनर्शिया के टाइप्स इस चैप्टर, इस लेक्चर में अब हम करेंगे और अपना Conservation of momentum हम इस लेक्चर में कंप्लीट करेंगे। तो चलिए स्टार्ट करते हैं।
तो जैसे कि मैंने आपको बताया था, न्यूटन ने हमारे तीन लॉज दिए थे, ठीक है। Newton studies the ideas of Galileo. Newton ने आइडियाज पढ़ लिए थे गैलीलियो के, जो कि गैलीलियो जिस पे रिसर्च कर रहा था, और उन्होंने तीन लॉज दे डाले आइजैक न्यूटन ने, ठीक है। उन लॉज का नाम क्या था? First law of Newton, second law of Newton, third law of Newton. First law को फ़र्स्ट लॉ ऑफ़ न्यूटन को हम लॉ ऑफ़ इनर्शिया भी कहते हैं, ठीक है। इसी के साथ साथ हम जब फ़र्स्ट लॉ अपना कंप्लीट करेंगे उसके बाद हमें इनर्शिया पढ़ना पड़ेगा और मोमेंटम पढ़ना पड़ेगा। ये सब बातें मैंने प्रीवियस वीडियो में बताई थी, अगर आपने वो वीडियो देखी है बहुत अच्छी बात, नहीं देखी है तो जाकर देख लो, डिस्क्रिप्शन में लिंक होगा, कमेंट सेक्शन में लिंक होगा, ठीक है। फिर आपको सेकंड लॉ पढ़ना पड़ेगा, उसमें हम rate of change of momentum पढ़ेंगे। थर्ड लॉ में हम पढ़ेंगे Conservation of momentum. तो स्टार्ट करते हैं अपने फ़र्स्ट लॉ से, न्यूटन फ़र्स्ट लॉ से, ठीक है। Any object at rest, Newton का फ़र्स्ट लॉ क्या कहता है कि कोई ऑब्जेक्ट अगर रेस्ट पे है तो रेस्ट पर ही रहना चाहेगा, अगर कोई ऑब्जेक्ट मोशन में है तो वो मोशन में ही रहना चाहेगा अनटिल और अनलेस कोई इस पे एक्सटर्नल या फिर बाहरी फोर्स ना लगे, ठीक है। इसका क्या मतलब हुआ, अगर कोई ऑब्जेक्ट स्टेट पर है, मान लो आपके घर में कोई चीज, एक ग्लास का, पानी का ग्लास रेस्ट पर पड़ा है, तो वो अपने आप थोड़ी ना गिर जाएगा या फिर अपने आप उड़कर थोड़ी ना आपके पास आ जाएगा। जब तक आप उसको पिक नहीं करोगे, कुछ फोर्स नहीं लगाओगे, वो उस जगह से डिस्प्लेस हो ही नहीं सकता। हर चीज का यही एक फंडा होता है, जब तक आप कुछ फोर्स नहीं लगाओगे वो अपनी जगह से डिस्प्लेस नहीं होगा, यानी कि मूव नहीं करेगा, ठीक है। इसी तरीके से अगर कोई ऑब्जेक्ट मोशन में है तो उसका मोशन आप नहीं रोक सकते without exerting some force, some external force, ठीक है। जिस तरीके से एक फुटबॉल है, ये अगर मुझे इस, इस फुटबॉल को ए से ए पॉइंट से बी पॉइंट पर पहुंचाना हो, मुझे इस पर भारी ताकत लगानी पड़ेगी ना, मुझे इस पर किक करना पड़ेगा। अगर मैं इसको कहता हूँ कि भाई बॉल आप ए पॉइंट से बी पर पॉइंट, बी पॉइंट पर मूव कर जाओ, तो क्या है ये कर जाएगी? ये नहीं करेगी, ठीक है। इसीलिए मुझे एक्सटर्नल फोर्स लगानी पड़ी, तब ये बॉल ए पॉइंट से बी पॉइंट पर मूव करे। तो अभी हमारा सब टॉपिक आता है न्यूटन फ़र्स्ट लॉ के अंडर, ठीक है, इनर्शिया। इनर्शिया क्या होता है? It is a tendency of an object due to which it resist any change in its state of rest और यूनिफॉर्म मोशन। क्या मतलब? अगर कोई बॉडी रेस्ट पर है, रेस्ट स्टेट पर है, सबसे पहली बात तो यही समझ लो कि स्टेट क्या है यहाँ पर, ठीक है। किसी भी ऑब्जेक्ट की दो स्टेट्स होती हैं, रेस्ट और मोशन, ठीक है। अगर हमें किसी भी ऑब्जेक्ट की स्टेट चेंज करनी हो, मतलब उसे मोशन में लाना हो अगर वो रेस्ट पे है, तो हमें कुछ फोर्स एग्जर्ट करनी पड़ेगी, ठीक है। और वो उस ऑब्जेक्ट की टेंडेंसी कितनी है कि वो अपनी ऑब्जेक्ट, अपनी स्टेट को चेंज ना कर पाए, ना करवा सके, ठीक है। इसका मतलब आ, उसके अंदर कितनी पावर है, कब तक वो अपनी स्टेट को चेंज होने से रोक सकता है। ठीक है, एग्जाम्पल से समझते हैं। ये नीचे दो दो स्टोन दे रखे हैं ना, एक तो दो किलो का है, एक पाँच सौ किलो का है। किसको हिलाने में, किसकी स्टेट चेंज करने में आपको ज्यादा फोर्स लगानी पड़ेगी बताओ? 500 किलो वाले को लगानी पड़ेगी ना, तो इसका इनर्शिया ज्यादा हुआ, इसके पास ज्यादा पावर हुई। एक तरीके के ना ये पावर ही होती है अपनी स्टेट को मेंटेन रखने की, ठीक है। इसीलिए अब हम इसका सेकंड पॉइंट पढ़ते हैं इनर्शिया का। Inertia of an object measured by its mass, ठीक है। इनर्शिया उतना ही ज्यादा होगा जितना ज्यादा मास होगा। जिससे हमने स्टोन की बात करी थी, स्टोन जितना भारी होगा, जितना मतलब किसी भी चीज का जितना भी वेट होगा, उसे उतनी ही मुश्किल होगी हिलाने में, ठीक है। यही इनर्शिया उसका ज्यादा हो गया, तो इनर्शिया डायरेक्टली प्रोपोर्शनल हुआ ना मास के, जितना ज्यादा इनर्शिया उतना ज्यादा मास, ठीक है। और थर्ड पॉइंट पढ़ते हैं, inertia is directly proportional to the mass. ये तो आपको समझ में आ ही गया होगा, ठीक है। जितना ज्यादा मास उतना ज्यादा इनर्शिया। आते हैं आपके अब टाइप्स ऑफ इनर्शिया, इनर्शिया के प्रकार, ठीक है। ये तीन तरीके का होता है, inertia of rest, inertia of motion, inertia of direction. कुछ नहीं है, बड़ी सिंपल बातें हैं, ध्यान से पढ़ना है इसको। देखो फर्स्ट फर्स्ट शुरू करते हैं inertia of rest. It is the ability of a body to change by itself it state of rest. This means a body at rest, मतलब एक बॉडी अगर रेस्ट पे है तो रिमेन रेस्ट पर ही रहना चाहेगी अनटिल और अनलेस उस पर कोई एक्सटर्नल फोर्स ना लगे, ठीक है। And can not start moving on it own, मतलब वो अपने आप चलना स्टार्ट नहीं करेगी, ठीक है। यही था आपका inertia of rest. Inertia of motion क्या होगा? सिंपल सी बात है, it is the inability of a body, मतलब ये इनएबिलिटी है उसकी अपनी स्टेट को चेंज करने में। मतलब अगर कोई बॉडी यूनिफॉर्म मोशन में है तो वो मोशन में ही रहेगी, वो अपने आप नहीं रुक सकती जब तक उस पर कोई एक्सटर्नल फोर्स ना लगे। अच्छा, इससे आप समझे क्या? फॉर एग्जाम्पल, अगर आप एग्जाम्पल लो कि मैंने एक बॉल को किक करा तो थोड़ी देर बाद वो तो रुक गई, बॉल तो रुक गई, ठीक है। वो क्यों रुकती है? Because यहाँ पर आपके पृथ्वी पर बहुत सारी एयर रेजिस्टेंस होती है। एयर का मतलब एयर का रुकाव होता है, रुकाव, ठीक है, अपोज करती है उसके मोशन को वो, ठीक है। तो यहाँ पर एक्सटर्नल फोर्स लग रही है। अगर आप कहीं ग्रेविटी में जाकर बॉल को मारते हो तो वो चलती रहेगी, चलती रहेगी, ठीक है। इसी तरीके से थर्ड पे आता है अपने inertia of direction. It is the inability of a body to change by itself its direction of motion and body continues to move along the straight line path until, कुछ नहीं है देखो, it is the inability of a body. देखो जो साइकिल है, फॉर एग्जाम्पल समझते हैं, हम एक साइकिल चला रहे हैं, ठीक है। अब वो साइकिल को आपको राइट टर्न लेना है, तो राइट टर्न लेने के लिए आपको कुछ फोर्स तो लगानी पड़ेगी, अपने आप डायरेक्शन थोड़ी ना चेंज होगी। तो जो साइकिल थी वो अपनी डायरेक्शन चेंज नहीं करना चाहती थी, ठीक है, वो तो सीधा ही चलता रहती, पर हमने फोर्स लगाई तब उसका हैंडल मोड़ा, ठीक है। तो इनर्शिया का मतलब क्या हुआ? वो टेंडेंसी जो अपनी स्टेट ना चेंज कर पाए।
अब एक नोट पॉइंट आता है, न्यूटन के फ़र्स्ट लॉ को ना हम इन लॉ ऑफ़ इनर्शिया भी कह देते हैं, ठीक है? लॉ ऑफ़ इनर्शिया भी कह देते हैं न्यूटन के फ़र्स्ट लॉ को। एक मार्क्स में आ जाता है क्वेश्चन, क्यों कह देते हैं? रीजन पढ़ते हैं। If a body is at rest और मूविंग एट कांस्टेंट स्पीड, न्यूटन का फ़र्स्ट लॉ अच्छा क्या था? अगर कोई बॉडी रेस्ट पे है तो रेस्ट पर ही रहना चाहिए, कोई मोशन में है तो मोशन में ही रहना चाहिए, और इनर्शिया भी तो यही चीज़ है, ठीक है? इसीलिए ये दोनों, इसको हम लॉ ऑफ़ इनर्शिया भी कह देते हैं, ठीक है? इसको आप पढ़ लेना एक बारी। ये सारे के सारे टॉपिक्स ना अभी प्रीवियस वीडियो वाले चल रहे हैं, ठीक है? मोमेंटम क्या था? It is a product of the mass into velocity. Momentum को हम डिनोट करते हैं स्मॉल पी से, और वो इक्वल होता है मास इंटू वेलोसिटी के। ये एक ये दो रिलेशंस है, इनको आप लिख लीजिए। अगर इन रिलेशंस का आपको मतलब नहीं पता चल रहा तो आप प्रीवियस वीडियो देख लीजिए। तो अब हम स्टार्ट करते हैं अपना Newton second law of motion, ठीक है? Newton second law of motion क्या कहता है? The rate of change of linear momentum of a body is directly proportional to the force applied on a body and this change take place in the direction of force applied. मतलब जब कभी भी आप किसी बॉडी पे फोर्स अप्लाइड करते हो, फोर्स लगाते हो, तो उसका मोमेंटम तो चेंज होगा ही, ठीक है? मोमेंटम चेंज होगा और उसी डायरेक्शन में चेंज होगा जिस डायरेक्शन में हम फोर्स लगाएँगे। अब हम इसको समझ लेते हैं अपने रिलेशन से। तो चलिए अब हम रिलेशन कर लेते हैं न्यूटन के सेकंड लॉ का। न्यूटन का सेकंड लॉ क्या कहता है? फोर्स डायरेक्टली प्रोपोर्शनल है rate of change of momentum के, ठीक है? यहाँ मैं लिख देता हूँ, force directly proportional rate of change of momentum के, ठीक है? Rate of change of momentum के। अच्छा, rate of change of momentum क्या है ये भी देख लेते हैं एक बारी। फोर्स डायरेक्टली प्रोपोर्शनल है rate of change of momentum. Physics में कहीं भी रेट बढ़ आ जाए तो उस क्वांटिटी को आप टाइम से डिवाइड कर देना, ठीक है? रेट का ये मतलब होता है। अब इसको समझने के लिए हम एक कार को लेते हैं, ठीक है? अपनी कहानी में एक कार को ले आते हैं भाई। ये आपकी कार है, मान लो इसका जो मास है वो m है, इसकी जो इनिशियल वेलोसिटी है, ये वेलोसिटी मैं पूरा नहीं लिख रहा, चलो लिख देता हूँ यार, ठीक है? इनिशियल वेलोसिटी u, ये तो आपने पढ़ा होगा मोशन चैप्टर में, और जो उसकी फाइनल वेलोसिटी है, फाइनल वेलोसिटी उसको हम कंसीडर करते हैं v, ठीक है? अब अगर मैं आपसे कहूँ मुझे इनिशियल मोमेंटम निकाल के दिखाओ, इनिशियल मोमेंटम निकाल के दिखाओ, मोमेंटम क्या होता था? मास इंटू वेलोसिटी, तो इनिशियल वेलोसिटी क्या है उसकी? U। अच्छा, तो फाइनल वेलोसिटी क्या होगी? फाइनल वेलोसिटी कह रहा हूँ, sorry, final momentum, final momentum क्या होगा? M into we, M, और फाइनल वेलोसिटी क्या थी? V, तो यहाँ पर v पुट कर देंगे। अभी आपके पास इनिशियल मोमेंटम भी आ गया और फाइनल मोमेंटम भी आ गया, ठीक है? इनिशियल मोमेंटम का मतलब कि मोमेंटम इस मोमेंटम से यहाँ तक ये चेंज हुआ है। अब चेंज आप कैसे निकालते थे? फाइनल में से इनिशियल माइनस करके, मतलब पी फाइनल में से पी इनिशियल माइनस करके अपॉन टाइम तो चलो है ही, ठीक है? अब देखो मैंने इसको रब करने जा रहा हूं, ठीक है? इसको ये देखो, ठीक है? पी एफ़ में से पी आई आप माइनस करोगे तो ये क्या हो जाएगा? देखो पी एफ़ क्या था? M V minus P I क्या था? एम यू ठीक है? अपॉन टी अब देखो क्या होगा। एम मैंने कॉमन ले लिया दोनों में से, v minus U by T, ठीक है? V minus U by T क्या होता है बताओ? ये change in velocity per unit time नहीं आ रहा, और v minus U by T equals to acceleration नहीं होता है, ठीक है? V minus U by T equals to acceleration नहीं होता क्या? तो ये क्या हो जाएगा? मास जो है आपका इंटू एसेलरेशन हो जाएगा। अब ये देखो किसके इक्वल आ गया। अच्छा आप यहाँ कहोगे, यहाँ तो डायरेक्टली प्रोपोर्शनल था, ये इक्वल टू कैसे आ गया? ठीक है, ये भी डायरेक्टली प्रोपोर्शनल है, ये भी डायरेक्टली प्रोपोर्शनल है, और ये भी फोर्स के डायरेक्टली प्रोपोर्शनल ही है। अब जब प्रोपोर्शनैलिटी का साइन हटता है, जब हम प्रोपोर्शनैलिटी का साइन हटाते हैं तो यहाँ पर एक कांस्टेंट आता है, उसको हम नाम दे दिया मैंने के, ठीक है। अब हर जगह ना के की वैल्यू यार वन ही लेते हैं हम, ठीक है। Here value of K equals to one, ठीक है, हम वैल्यू ऑफ के वन ही लेते हैं हमेशा, तो ये क्या हो जाएगा, mass into acceleration, mass into acceleration. तो यहाँ से हमें पता चलता है फ़र्स्ट लॉ ऑफ़ मोशन आपको क्या देता था, आपकी डेफिनेशन दे देता था फोर्स की, और सेकंड लॉ ऑफ़ मोशन आपको क्या दे देता है, फॉर्मूला दे देता है फोर्स का, ठीक है। यहाँ से प्रूव हो गया कि फोर्स जो है वो डायरेक्टली प्रोपोर्शनल है rate of change of momentum के, ठीक है। कभी भी कोई पूछे सेकंड लॉ क्या आता है, तो सिंपली आपको बोलना है rate of change of momentum is directly proportional to force, मतलब जितने भी रेट से मोमेंटम चेंज हो रहा है बॉडी का वो डायरेक्टली प्रोपोर्शनल होगा फोर्स के, जितनी भी तेजी से फोर्स लगेगा उतनी तेजी से मोमेंटम चेंज होगा। बस यही था आपका सेकंड लॉ ऑफ मोशन। मैं आपको कुछ और रिलेशन निकाल कर दिखाऊँगा। फर्स्ट ऑफ ऑल आप नाइन्थ में कदम रखते ही ना रिलेशंस बनाना सीख लो, ठीक है। इस तरह फोर्स और एसेलरेशन में क्या रिलेशन होगा, फोर्स और वेलोसिटी में क्या रिलेशन होगा, वेलोसिटी और एसेलरेशन में, ये सब रिलेशंस बनाना सीख लो। यही दुनिया है फिजिक्स, ठीक है, फिजिक्स इसी का नाम है, ठीक है। तो चलिए अब मैं इन तीनों डायग्राम से आपको कुछ कुछ रिलेशंस बनाकर दिखाऊँगा। मान लो ये आपको दो, आपके पास दो बॉल्स हैं, ठीक है। इस पे मैंने फोर्स लगाई 50 न्यूटन की, मतलब मैंने इसको धक्का दे दिया 50 न्यूटन से, और इसके ऊपर मैंने फोर्स लगाई 10 न्यूटन की। अब मुझे बताओ इन दोनों बॉल्स में से ज्यादा तेजी से अपना पाथ कौन कवर करेगा, मतलब ज्यादा तेजी से वेलोसिटी, मतलब ज्यादा तेज से कौन मूव करेगा। सिंपल सी बात यह है, ज्यादा तेजी से कौन मूव करेगा, जल्दी बताओ। इस पे 50 न्यूटन की है, इस पे 10 न्यूटन की है। ऑब्वियस सी बात है ये ज्यादा तेजी से मूव करेगा बिकॉज इस पे फोर्स ज्यादा तेजी से लगी है, ठीक है, इस पे फोर्स ज्यादा तेजी से लगी है तो ये बॉल ज्यादा तेज से मूव करेगी, ठीक है। तो मैं क्या कहना चाहता हूं, फोर्स डायरेक्टली प्रोपोर्शनल हुआ यहां से एसेलरेशन के, ठीक है। फोर्स जो थी आपकी डायरेक्टली प्रोपोर्शनल हुई एसेलरेशन के, बिकॉज जितनी ज्यादा फोर्स लगी उतना ज्यादा वेलोसिटी में चेंज आया, जितनी ज्यादा फोर्स उतना ज्यादा एसेलरेशन। अब मैं जितनी ज्यादा फोर्स लगाता रहूंगा उतनी तेजी से इसकी वेलोसिटी चेंज होती रहेगी, और चेंज इन वेलोसिटी क्या होता है आपका एसेलरेशन, ठीक है। यहां से एक रिलेशन ये आपका मिल गया। अगर आप फोर्स बढ़ाते हैं तो आपका एसेलरेशन भी बढ़ेगा, इसीलिए दोनों डायरेक्टली प्रोपोर्शनल है, ठीक है। अब हम इसकी बात करते हैं। मान लो ये है आपका चंगू, ये आपका मंगू, ठीक है। तो चंगू ने 10 किलो का बैग खींच रहा था और ये जो आपका मंगू था ये 50 किलो का बैग खींच रहा था, ठीक है। अब मुझे ये बताओ किसके, किसको ज्यादा फोर्स लगानी पड़ रही होगी खींचने के लिए, जल्दी से बताओ किसको ज्यादा फोर्स लगानी पड़ रही होगी खींचने के लिए। ऑब्वियस सी बात है, 50 किलो का बैग में ज्यादा ताकत लगानी पड़ रही होगी, ज्यादा फोर्स लगानी पड़ रही होगी ऐसे खींचने के लिए, ठीक है। इसीलिए फोर्स जो है आपका डायरेक्टली प्रोपोर्शनल हो गया एम के, बिकॉज जब आपका ज्यादा मास होगा तो आपको ज्यादा फोर्स लगानी पड़ेगी खींचने के लिए, ठीक है। देखो ज्यादा फोर्स तो ज्यादा मास, ठीक है, सिंपल सी बात समझ में आ गई, जितना फोर्स उतना मास। अगर हम फोर्स के फॉर्मूला से देखते हैं मास इंटू एक्सेलरेशन, तो साफ साफ दिख रहा है अगर हम फोर्स की वैल्यू बढ़ा देंगे तो इनकी वैल्यू बढ़ जाएगी, और अगर हम मास बढ़ा देंगे तो फोर्स की वैल्यू बढ़ जाएगी। आप रख के देख लो, कोई एक एग्जांपल और रख के देख लो। मान लो मैं इस बॉडी का एक्सेलरेशन फोर्स निकाल रहा हूँ, ठीक है, इसका वेट था 50 किलो और एक्सेलरेशन मान लेते हैं 2, ठीक है। अब मैं अगर कितना आंसर आ गया 100, अगर मैं इसका मास 50 से बढ़ाकर 100 कर दूं तो 100 इंटू दो, दो सौ जाएगा, फोर्स बढ़ गई ना, फोर्स की वैल्यू बढ़ी भी आई, ठीक है। यहां से हमें रिलेशन मिल गया कि फोर्स डायरेक्टली प्रोपोर्शनल होता है आपका मास से, ठीक है। चलिए अब आता है थर्ड रिलेशन। दो बॉल है आपके पास, ठीक है, पांच पांच किलो की है। आपको क्या करना है, इस पे आपको फोर्स लगानी है दोनों बॉल पे, इस पे आप लगा देना 50 न्यूटन की, इस पे आप लगा देना 10 न्यूटन की। अब मुझे ये बताओ, अच्छा वो छुप गया क्या, वन सेकेंड, ए दिखा, ठीक है, उस पे मैंने 10 न्यूटन की लगाई, इस पे मैंने 50 न्यूटन की लगाई। अब मुझे बताओ ज्यादा कम, अ, कम टाइम कौन लेगा अपने पाथ को फॉलो करने। मान लो मुझे इस, इसे इस पॉइंट पर पहुंचाना था, ठीक है, मैंने इस पर ज्यादा फोर्स लगाई, तो यहाँ से इस रिलेशन से आपको पता चल रहा था ए इस रिलेशन से कि फोर्स डायरेक्टली प्रोपोर्शनल है एक्सेलरेशन के, मतलब जितना फोर्स उतनी तेजी से मूव करेगा, ठीक है। और यहाँ मैं क्या पूछ रहा हूँ कि कितना टाइम लगेगा, तो इसको तो भैया कम टाइम लगेगा बिकॉज इसकी वेलोसिटी ज्यादा हो जाएगी क्योंकि ज्यादा फोर्स है। अब इसको टाइम ज्यादा लग जाएगा बिकॉज इसके ऊपर कितनी फोर्स है, 10 न्यूटन की, ठीक है, इसके ऊपर 10 न्यूटन की फोर्स है, तो इसके पास ज्यादा टाइम लगेगा। तो फोर्स यहाँ से इनवर्सली प्रोपोर्शनल हुआ टाइम के। अगर हम फोर्स ज्यादा लगा देते हैं तो टाइम कम लगेगा, अगर हम फोर्स ज्यादा लगा देंगे टाइम कम लगेगा, और अगर हम फोर्स कम लगाएंगे, फोर्स कम लगाएंगे तो टाइम आपका ज्यादा लग जाएगा, ठीक है। तो बस ये थे आपके पास तीन रिलेशन थे, ये तीन रिलेशन बहुत ज्यादा यूज होंगे न्यूमेरिकल में, तो इनको आप नोट कर लीजिए। अब जरा एक और एग्जांपल देखना, सेकंड लॉ ऑफ मोशन पे डिपेंड करता है वो भी। जब कभी भी क्रिकेटर्स, ठीक है, क्रिकेटर्स जो भी फील्डर्स होते हैं वो बॉल को कैच करते हैं ना, इस बॉल को कैच करते हैं, ये वाली बॉल तो नहीं होती, वहां तो बढ़िया वाली होती है, ठीक है, लेदर की होती है वहां तो। अगर आप वो कैच करते हैं तो वो कैसे करते हैं, इस बॉल को पकड़ के वो ऐसे पीछे की तरफ लाते हैं, ठीक है, वो इस बॉल को पकड़ के ऐसे पीछे की तरफ लाते हैं, ठीक है, इस बॉल को पकड़ के ऐसे पीछे की तरफ लाते हैं। क्यों लाते हैं? बिकॉज
जैसे ही बॉल उनके हाथ के कांटेक्ट में आती है, अगर वो पीछे नहीं लाएँगे तो ये छप से लगेगी, ठीक है? Because इसका मोमेंटम ज़्यादा था, झटका ज़्यादा था तो यहाँ पर क्या होगा? हिट बहुत तेज होगा और यहाँ पर फोर्स ज़्यादा लग जाएगी और फोर्स डायरेक्टली प्रोपोर्शनल था मोमेंटम के, ये आपने सेकंड लॉ से पढ़ा था। और क्या होता है, आपको पावर इसकी बॉल की ज़्यादा थी और आपके हाथ को ज़्यादा तेज़ी से हिट कर जाएगी। इसीलिए जो क्रिकेटर्स होते हैं वो क्या करते हैं, इसकी बॉल को, इसकी बॉल की वेलोसिटी को ऐसे कम करते हैं अपने कॉन्टेक्ट में लाके, ठीक है, ऐसे कम करते हैं और वो उस मोमेंटम, उस स्टेज पर रोक लेते हैं जब इसकी वेलोसिटी एकदम ज़ीरो हो जाती है, ठीक है। इसीलिए कैचर्स ऐसे करते हैं। आजकल आपने देखा होगा नन्हे नन्हे से बच्चे होते हैं ना, दो दो रुपए वाली बॉल से खेलते हैं, वो भी ऐसे ही पकड़ते हैं कैच ऐसे, ठीक है। उसका कोई फर्क नहीं है, उसका कुछ मास नहीं होता, वो तो उनका स्टाइल बना रहे हो, ठीक है। तो ये था इसके पीछे का रीजन। सेकंड एग्जाम्पल आपका आता है मैट्रेस का, समझ लेते हैं, पहले मैं ड्रॉ कर लूँ।
ये आपका सेकंड एग्जाम्पल आता है। देखो आपने ओलंपिक में देखा होगा, ठीक है, टीवी वगैरह पे देखा होगा यार, जब भी कोई इंसान मतलब ऐसे पोल से ऊपर वाला वो गेम होता है ना, पोल के ऊपर से कूदने वाला, तो जब भी ये बॉडी ऐसे मतलब कोई एक बॉडी ऐसे कूदती है ना, तो ये जो मैट्रेस होते हैं ये ना कंप्रेस हो जाते हैं, कंप्रेस, ठीक है, कंप्रेस, ये गद्दे कंप्रेस हो जाते हैं। और जब ये बॉडी इस कांटेक्ट में आती है, यहाँ पर कांटेक्ट में आती है, तो ये कंप्रेस हो जाते हैं और तब तक कंप्रेस होता है जब तक ये इस बॉडी की वेलोसिटी को, इसकी वेलोसिटी, भाई ये गिरेगा तो कुछ तो वेलोसिटी होगी इसकी, इसकी वेलोसिटी को जब तक ये जीरो के इक्वल ना कर दे, ठीक है। इसीलिए इन बंदों को चोट नहीं लगती, ठीक है। मोमेंटम का मतलब क्या होता है, अगर मैंने एक बॉल खिंचा के मारी आपको, आपको चोट लगेगी, ठीक है, वही होता है मोमेंटम यार। इसी तरीके से ये मोमेंटम अगर हम वेलोसिटी ही जीरो कर देते, देखो यार मास तो हम जीरो कर नहीं सकते, mass can neither be created nor be destroyed, ठीक है, मास तो हम जीरो कर नहीं सकते, बट वेलोसिटी तो हम जीरो कर सकते हैं। और मोमेंटम में क्या होता है, एम तो होता है, मास तो कभी चेंज नहीं हो सकता, पर वेलोसिटी को हम चेंज कर सकते हैं। That's why गद्दे कंप्रेस हो जाते हैं, ठीक है। ये था आपका सेकंड एग्जाम्पल। एग्जाम्पल इसलिए कराना क्योंकि क्वेश्चन यही आते हैं, ठीक है, कि गद्दे कंप्रेस क्यों हो गए, फलाना डिमकाना, यही क्वेश्चन आते हैं आपके। अब हमें समझना है न्यूटन का थर्ड लॉ ऑफ मोशन, ठीक है। थर्ड लॉ ऑफ मोशन क्या कहता है, It states that if a body exert a force on a second body, मतलब एक बॉडी अगर दूसरी बॉडी पे फोर्स लगाती है, तो वो जो दूसरी बॉडी है ना जिस पे फोर्स लगी, वो भी इक्वल मैग्नीट्यूड और इक्वल बट अपोजिट डायरेक्शन में फोर्स लगाएगी, ठीक है, equal magnitude but opposite direction में फोर्स लगाएगी। अभी हम एग्जांपल से समझेंगे, पहले पढ़ लो। सेकंड पॉइंट है इसका, every action has an equal and opposite reaction, ये इसकी स्टेटमेंट थी, ठीक है, लॉ की स्टेटमेंट है ये, ठीक है। Force exerted by first body, जो फोर्स फर्स्ट बॉडी ने लगाई ना उसको हम कह देते हैं एक्शन, और जो फोर्स सेकंड बॉडी ने लगाई अपोजिट डायरेक्शन में उसको हम कह देते हैं रिएक्शन। अब इसको हम समझते हैं एग्जाम्पल से। तो न्यूटन के थर्ड लॉ ने क्या कहा था, it state that if a body exert a force on a second body, मतलब एक बॉडी अगर सेकंड बॉडी पे फोर्स लगाएगी। एग्जाम्पल समझते हैं, ये ना एक बंदा चल रहा है, मैंने खाली उसके पैर रखे, कुछ दिनों बाद, अच्छा आपने देखा होगा कुछ दिनों बाद ना आपकी रिलैक्सो की चप्पलें घिस जाती हैं। क्यों घिसती हैं? Because of friction. जब आप ग्राउंड पे चलने के लिए फोर्स लगाते हो, जब आप एक पैर अपना ऐसे करते हो ना ऐसे, तो जब ऐसे करके आप आगे बढ़े ना तो वो फ्रिक्शन लगता है, फ्रिक्शन, अपोजिंग फोर्स, ठीक है। आपने ग्राउंड पे देखो कुछ इस प्रकार से होता है आपका जूता, ठीक है, ये ऐसे। तो ये जो फोर्स लगी ना, ये जो घिसा, घिसट सी लगी, तो ये क्या हुआ, ये फ्रिक्शन ने अपोज किया। तो इसमें अब देखो आपका एक्शन किधर हुआ, आप एक्शन तो आगे कर रहे हो, एक्शन मतलब चले तो आप आगे, ठीक है, चले तो आप आगे, फोर्स तो आपने ग्राउंड पे लगाई। अब ग्राउंड भी आ, क्या कहते हैं, अपोजिंग फोर्स लगाएगा, then the second body exert a force that is equal in magnitude, मतलब यहाँ पर फ्रिक्शनल फोर्स लगेगी अपोजिट डायरेक्शन में, ठीक है। इसका मतलब रिएक्शन यहाँ पर होगा, देखो यहाँ पर एक्शन क्या हुआ, वॉकिंग, और रिएक्शन क्या हुआ, फ्रिक्शनल फोर्स, ठीक है। That's why आपके जूते घिस जाते हैं, ठीक है। अपोजिट फोर्स लगती है, अपोजिंग फोर्स। यहाँ पर देखते हैं, इससे ज्यादा अच्छा समझ में आएगा। कभी भी आप अगर बोट में बैठे हो तो जब आप लैंड पर वापस से आते हो ना, ठीक है, वापस जमीन पर कदम रखते हो, तो आप जैसे ही कदम रखते हो ना, ये बोट ना पीछे की तरफ भागती है, पीछे की तरफ, ठीक है। तो आपने एक्शन मतलब फोर्स तो आपने आगे लगाई, ठीक है, एक्शन तो आपका इस इस डायरेक्शन में हुआ, इस डायरेक्शन में, पर वो बोट पीछे की तरफ आ गई, ठीक है, बोट आपकी पीछे की तरफ आ गई, मतलब रिएक्शन आपका अपोजिट डायरेक्शन में हुआ, ठीक है। तो क्या हुआ, देखो अपोजिट डायरेक्शन में और इक्वल मैग्नीट्यूड है इसका फोर्स का, बट डायरेक्शन कैसी है, अपोजिट, ये इधर जा रहा है, ये इधर जा रहा है, ठीक है, दोनों की अपोजिट डायरेक्शन है। अब अपना देख लेते हैं थर्ड एग्जाम्पल, ये ना इंपॉर्टेंट एग्जाम्पल है, क्वेश्चन इस पे ही बनते हैं, ठीक है। थर्ड एग्जाम्पल है आपका रॉकेट का। जब कभी भी रॉकेट उड़ता है तो नीचे से आग निकलती है, ठीक है। अब जो ये आग निकलती है ना, ये देखो एक्शन किधर हुआ, रॉकेट उड़कर तो ऊपर की तरफ ही गया, ठीक है, रॉकेट ऊपर गया, बट रिएक्शन किधर हुआ, रिएक्शन वो अपोजिट डायरेक्शन में हुआ, ठीक है, बट इक्वल मैग्नीट्यूड था, that's why इसका जो क्या कहते हैं एक्शन तो उस डायरेक्शन में हुआ, रिएक्शन इस साइड में हुआ, अपोजिट डायरेक्शन में हुआ, और आपका जो मैग्नीट्यूड था वो क्या था, इक्वल था। बस ये आपके कुछ एग्जांपल्स हो गए, इनके ऊपर ही आपके क्वेश्चन आते हैं। अभी एक एग्जांपल हो रहता है, बहुत ही इंपॉर्टेंट है, उसे भी कर लेते हैं। चलो
आपका फोर्थ एग्जांपल आता है रिकॉइलिंग ऑफ गन, ठीक है, रिकॉइलिंग ऑफ गन मतलब बंदूक चलाना। मान लो ये मेरी गन है, ये मेरी गन है, ठीक है, इसको मैंने लोड किया, डिचिक जैसे भी करते हो यार, मुझे आता नहीं वैसे, ठीक है, आपने इसको लोड किया, ऐसे पकड़ा। अब जब भी आप फायर करते हो फायर, तो बुलेट तो जाती है आगे की तरफ। अब आपने देखा होगा जब बुलेट आगे की तरफ जाती है ना, तो ये जो आपकी गन है ये ना पीछे की तरफ आती है, ठीक है, ऐसे पीछे पीछे भी एक फोर्स लगाती है, ठीक है। मान लो ऐसे मैंने लगा, मतलब गन को शॉट किया, देखो ऐसे तो ये पीछे की तरफ ना ऐसे आती है, झटका एक मारती है। तो ये तो हो गया आपका इधर की तरफ तो हो गया रिएक्शन, और जिधर की तरफ आपकी बुलेट गई वो हो गया एक्शन। अब आप कहोगे कि ये जो मूव करी इसकी वेलोसिटी तो इतनी ज्यादा है, इसकी इसकी वेलोसिटी जो गन आपके पास रहेगी इसकी वेलोसिटी इतनी ज्यादा क्यों नहीं है? ये इसलिए नहीं है because of its mass, ठीक है, because of its mass, ठीक है। मास का चक्कर था यहाँ पर, जिसका मास ज्यादा उसकी वेलोसिटी कम, ठीक है, और जिसका वेलोसिटी ज्यादा उसका मास कम, ठीक है। बस ये था आपके फंडे। सेकंड एग्जांपल आता है जब आप स्विमिंग करते हो, एक और एग्जांपल देता हूँ, देखो स्विमिंग का। जब कभी भी आप स्विमिंग करते हो तो स्विमिंग किस तरह करते हो, कभी करी हो तो आप ऐसे ऐसे करते हो, ठीक है, ऐसे ऐसे। तो ये क्या कर रहे हो आप, इस हाथ से आप ना वाटर को पीछे पुश कर रहे हो, ठीक है, ऐसे, ठीक है, पीछे पुश कर रहे हो।
तो पीछे पुश कर रहे हो तो पानी पीछे जा रहा है, एक्शन किधर की तरफ हो रहा है, आगे, आप मूव कर रहे हो आगे और पानी जा रहा है ऐसे पीछे, ठीक है। तो ये हो गया आपका फोर्थ एग्जाम्पल। बस यही था आपका forces and laws of motion. अभी एक टॉपिक रहता है, ठीक है, Conservation Of Momentum, चलिए वो करते हैं।
तो देखो Conservation Of Momentum क्या करता है। When two और more objects act upon one another, मतलब आपस में ही अपने अपने एक दूसरे के ऊपर एक्ट करते हैं, तो उनका टो, जो टोटल मोमेंटम होगा ना वो रिमेन कांस्टेंट होगा। इसका मतलब क्या, चलिए इसे एग्जांपल समझते हैं।
देखो Conservation Of Momentum हम समझेंगे, बड़ी बड़ी मजेदार एग्जांपल है, ठीक है। मान लो आपके पास दो कंचे हैं, ठीक है, है ना दो कंचे नहीं है, तो चलिए हम बना लेते हैं। देखो ये कंचा एक, ये कंचा टू, ठीक है। कंचे वन का नाम है ए, कंचे बी का नाम है टू। अब ये दो कंचे मूव कर रहे थे, मान लो ये इसकी वेलोसिटी कुछ है, मतलब पांच मीटर पर सेकंड है, इसकी वेलोसिटी है दस मीटर पर सेकंड, ठीक है। थोड़ी देर बाद ये टकराना तो इनका तय है, because ये ज्यादा तेजी से आ रहा है और ये थोड़ा धीरे चल रहा है, ठीक है। तो जब अब ये इस स्टेज पर टकराए ना, ऐसे दोनों कंचे जब टकराए आपस में, तो क्या हुआ, इसका झटका जो था, इसका मोमेंटम इसमें ट्रांसफर हुआ, ठीक है। इसका इसका मोमेंटम ए का बी में थोड़ा सा ट्रांसफर हुआ। अब ये थोड़ी देर बाद ना, अब जब ट्रांसफर होने के बाद, रुक जाओ मैं एंगल फिक्स करूं यार, थोड़ी देर बाद अब जो मोमेंटम होगा बी का थोड़ा ज्यादा हो जाएगा, ए का थोड़ा कम हो जाएगा। अब जरा एक चीज देखना, देखो रुक जाओ, कंचे वन का मास एम वन, ठीक है, कंचे एम, कंचे बी का मास एम टू, ठीक है, मास, मास को लिख रहा हूं मैं फिलहाल ये, और इसकी वेलोसिटी मान लो you one, इसकी you to, ठीक है, ये इनिशियल वेलोसिटी। यहाँ कोलिजन हुआ, कोलिजन मतलब टकरा, टकराना, ठीक है। अब यहां पर क्या हुआ, इसकी वेलोसिटी चेंज तो ही होगी भाई, तो मास तो नहीं चेंज होता ना, ऐसा तो नहीं है टकराने के बाद मास ही चेंज हो गया, हम दोनों आपस में टकराए और हमारा मास ही चेंज हो गया, ठीक है, मैं पांच किलो का था दस किलो का हो गया, ऐसा तो नहीं हो सकता, मास जितना है वैसा ही रहेगा। तो ये एम वन ये एम टू, ठीक है, एज लाइक दिस, जिस तरह यहाँ पर था एम वन एम टू, यहाँ पर, पर वेलोसिटी चेंज होगी भाई, वेलोसिटी टकराने के बाद चेंज होगी, तो यहाँ पर क्या हो जाएगी we one we to, ठीक है। अब इसने क्या कहा, Conservation Of Momentum क्या होता है कि मा जो आपका मोमेंटम होता है ना वो हमेशा कंजर्व होता है। अगर मैं इनिशियल मोमेंटम निकालूं, क्या होगा initial momentum, M one U one plus M two U two, ठीक है, इसका मोमेंटम प्लस इसका मोमेंटम, देखो मैं पूरे पूरे सिस्टम का मोमेंटम निकाल रहा हूं, ठीक है, इसका मोमेंटम, इसका मोमेंटम क्या होगा एम वन we one, इसका एम टू we to, दोनों को प्लस कर दिया, इक्वल्स टू होगा इसके मोमेंटम के, इस वाले सिस्टम के, ए, इस पूरे सिस्टम के, और इस सिस्टम का क्या था, देखो M one V one plus M two V two, ठीक है।
तो ये दोनों इक्वल होंगे। अब यहाँ से हम कह सकते हैं, एक सेकंड और, देखो ये जो ये वाला है ना, ये वाला, इसको हम कह सकते हैं इनिशियल मोमेंटम इक्वल होगा आपका फाइनल मोमेंटम के, ठीक है? इनिशियल मोमेंटम इक्वल होगा फाइनल मोमेंटम के। इससे हमें ये पता चलता है आपका जो कंजर्वेशन मोमेंटम है वो हमेशा कंजर्व रहेगा, कितने ही टक्कर हो जाए, कितने कुछ हो जाए, जो आपका मोमेंटम है वो आपका कंजर्व रहेगा। तो ये था आज का लास्ट टॉपिक। अभी रुक जाओ, और बहुत सारी बातें बतानी है, वो जरा सुन लो।
देखो कॉन्सेप्ट तो आपके forces and laws of motion के सारे करा दिए मैंने, ठीक है? क्वेश्चन अभी तक एक भी नहीं हुआ। नेक्स्ट पार्ट आएगा क्वेश्चन में। क्वेश्चन बिल्कुल भी मत छोड़ना, क्वेश्चन वाला पार्ट, ये पार्ट छोड़ दो एक बारी को चलेगा, क्वेश्चन वाला मत छोड़ना। क्वेश्चन में सारे के सारे कॉन्सेप्ट एक बार फिर से लगेंगे और वहां पर बहुत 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 सारे नए नए कॉन्सेप्ट आएंगे, ठीक है? ये जो रिकॉइलिंग ऑफ गन, ये कंचे भिड़ना, ये जो आपने एग्जांपल्स देखे ना, इसके ऊपर ऐसे ऐसे एग्जांपल्स आएंगे, ऐसे ऐसे क्वेश्चंस आएंगे कि आप हिल जाओगे, ठीक है? तो हिलने से बचना चाहते हो तो वो पार्ट देख लेना, अगला पार्ट बहुत ही धांसू रहेगा। क्वेश्चन के मेरे ख्याल से दो पार्ट आ सकते हैं अगर ज्यादा क्वेश्चंस मैंने करा दिए, ठीक है? रिस्पॉन्स के ऊपर बात है सारी। तो चलिए एंड करते हैं इस वीडियो को। Bye bye.